ओम शांती आज हम जानेंगे भगवान के बारे में कि भगवान सब जगा है या नहीं है आप में, मुझ में, कणकण में, पत्थर ठिकर, जानवर, पसु पक्षी, हर चीज में भगवान है या नहीं है कहते हैं भगवान की मर्जि से एक पत्ता भी नहीं हिलता और ये भी कहते ही कि वही सब अपने अपने दिल में देखो कि भगवान तो हमारे अंदर है आत्मा सो पर्मात्मा आत्मा सो पर्मात्मा कहते हैं कि आत्मा ही पर्मात्मा है अब सारी दुनिया में इतने भगवान कैसे हो सकते हैं आत्मा तो सभी मनुश्यों के अंदर है तो इतने क्या परमात्मा हो सकते हैं और फिर कहते हैं परमात्मा कणकण में हैं हर किसी में हैं कुता बिली ठिकर भितर हर जगा भगवान है तो फिर जब हर जगा भगवान है तो फिर हम जब भी दुखी होते हैं परेशान होते हैं तो अगर कणकण में है तो कभी नीचे वाला जाने बुला हमेशन नीचे देखा कभी दुखी हो करके कणकण में पत्थर में ठिकर में नहीं देखा न हमेशन हमने ऊपर देखा है कि जब भी दुखी होते हैं कि ऊपर वाला जाने यहे भगवान करके जब भी दुखी होते हैं तो उमेशे देवी देवताओं की पूजा करते हैं, भगवान की पूजा करते हैं, तो यहाँ पर कुछ चित्र दिखा रखें, उनके माध्यम से मैं आपको समझाती हूँ, कि परमात्मा सरवग्या और सर्वशक्तिवान है, सर्वग्या मतलब सब को जानने वाला है, सर्वशक्ति और सुबस्थ्ष वाली कि पतित पावन आओ, हमें पतित से पावन बनाओ, तो यहां पे देखो, सबसे पहले यहां पे दिखा रखा है, आपको मैं दिखाती हूं, आपको दिखाई नहीं देगा, यहां पे हैं कि यदा यदा ही धर्मश्य गलाने वह वती भारत, आप सभी न जो यहां पर नहीं है तो उसी को हम पुकारते हैं ना बाना कोई हमारे सामने या हम उसको आवाज दे के पुकारे तो इसको क्या कहेंगे वो तो हमारे सामने है जो हमारे सामने नहीं है जिसको हम बुलाना चाहते तो उसको हम पुकारते रहते है भगवान आओ भगवान आओ इसका मतलब वो यहाँ पे नहीं है यदा यदा है धर्मश जब जब धर्म की गलानी होगी तब तब मैं आऊंगा गीता में ये लिखा हुआ है कि तब तब मैं आऊंगा मतलब clear है कि वो यहाँ पे नहीं है वो आएगा जब धर्म की गलानी होगी यहाँ पर दिखा रखा जैसे दुखी मनुश्य है वो जब दुखी होता है अगर इसके अंदर भगवान है हमारे अंदर भगवान है तो फिर दुख कहे का भगवान के दुखी होने के लिए आएगा कि यहाँ पर भगवान तो कभी दुख होई ने सकता दुखी तो अगर हमारे अंदर भगवान है इसके अंदर भगवान है तो फिर दुखी क्यों प्रभुजी दुख हरो भई भगवान हमारे दुखों को हरो दुख हरता केतना सुख करता दुख हरता तो दुख कौन हरेगा अगर हमारे अंदर भगवान है तो फिर हम किसको पुकार रहे हैं यहाँ पे जैसे दिखा रखा है कि जहाँ गुणी है वहाँ गुण अवश्य होगा अब यहाँ पे यह आग है जैसे दिखा रखिए आग है और यहां पर किसी चीज को उसमें डाला गया है कोई चीज लोहे की चीज उसमें डाल दी गई तो आग क्या है गरम है और लाल है ना ऐसे तो वो चीज भी क्या हो गई लाल हो गई गरम हो गई तो जो उसका गुण था वो इसमें भी चला गया है जो आग का गुण क्या था लाल होना गरम होना तो वो ये चीज भी क्या हो गई लाल हो जाती है उसका गुण भी इसमें चला गया पतलब जहां गुणी है वहां उसका गुण अवश्य होगा अगर भगवान हमारे अंदर है तो हम इतने सर्वशक्तिमान हैं सुक के सागर दुख हरता पतित पावन हैं हम होने चाहिए थे अगर हमारे अंदर भगवान है तो भगवान के गुण तो हमारे अंदर होने चाहिए थे जितने भी भगवान के गुण है सुक शांती सुक का सागर शा नहीं बचा हुआ आज तो मनुश्य के आज दुखी है तो इसका मतलब क्या है कि भगवान हमारे अंदर ही नहीं अब यहां पर ही यह अगर इन दोनों के अंदर भगवान है तो भगवान का काम क्या यहीं रह गया है ऐसे काम करें का भगवान भगवान तो ऐसे कर्म नहीं करे अब ये जैसे दिखा रहा है कि भाई भाई को मार रहा है ये मनुश्य तो फिर यहां पर भी क्या है इन दोनों के अंदर अगर भगवान है तो एक दूसरे को क्या मारेगा कोई चोरी करता है तो भगवान क्या चोरी करेगा अगर उसके अंदर भगवान है तो अब यहाँ पे है कि प्रभुजी दर्शन दो, भक्ती करते हैं, पूजा पाठ करते हैं भगवान कि हमें साक्षतकार हो जाए, हमें भगवान दिख जाए, भगवान के दर्शन हो जाए तो अगर वो हमारे अंदर ही है, फिर हम किसके दर्शन मांग रहें तो ये सारी चीज़े क्या है कि भगवान हम सभी के अंदर नहीं है हमारे अंदर होता तो उसके गुण भी हमारे गुण अच्छे होते न हम सभी मनुश्य अच्छे होते सुक शान्त से भरपूर संपनता से भरपूर होते उसके कुछ तो गुण होते भगवान के भगवान ऐसे कर्म थोड़ी करेगा तो हम सभी के अंदर क्या है आत्मा है ना कि परमात्मा परमात्मा सरव्यापी नहीं है ना कि वो इन कंकर पत्थर जानवर इन सब में भी नहीं है अब ये दिखारक जैसे क्रोकोड़, ये क्या कहते है मगरमच ये किसी चीज को खाता है साप है, वो किसी और चीज को खाता है तो इन सब के अंदर क्या है इनकी भी अपनी आत्मा है इनके अंदर भी भगवान नहीं है इन सब के अंदर भगवान नहीं है कणकण में भगवान नहीं होता अगर फिर तो हम उसको कुचल के जा रहे न पत्थर में ठिकर में उसमें भगवान होता तो अगर हम सब के अंदर भगवान होता तो हम सब में क्या दिव्य गुण होने चाहिए थी तो भगवान सर्व्यापी नहीं होता सर्व्यापी क्यों कहते हैं उसका वेक कारण में आपको बताते हूं कि ऐसे क्यों कहा जाते है कि भगवान सब जगह है वही इसका वेक रीजन है इसका रीजन ये है कि अगर हम सब ये सोचें कि सब जगह भगवान है तो हम अच्छे कर्म करें उनसे डरें कि नहीं भई यहाँ पर भगवान है हम को कहीं वो देख न ले हमें बुरे कर्म करतें तो ये वो बनाई गई थी कि वह शुरू में जब भक्ती शुरू हुई होगी कि वह ये चीज कि परमात्मा को सर्व्यापी कह दिया कि सब जगा है भगवान ताकि जो लोग बुरे कर्म करते हैं वो डरें कि सब जगा भगवाने हमें ये काम नहीं करना नहीं तो भगवान देख लेगा अब जैसे कहते हैं कि भगवान गट गट गवासिये गट क्या कहते हैं गट मीन हृदय या दिल कहते हैं या उसको क्या कहते हैं याद है उसकी हमारे मन में हमारे दिल में परमात्मा की याद है इसले कहते हैं कि दिल में बगवान की याद है उसकी याद बसी है हमारे अंदर बगवान हमारे अंदर नहीं है अ लेकिन हम जहां जाते अभी भी हम अपने पिता शरीर के पिता को याद करेंगे तो क्या होगा उनका चित्र जो है उनकी जो उनकी शक्ल सूरत उनके काम उनका बोलना हमें तुरंत याद आ जाएगे एक सेकंड में कि हां मेरे पापा ऐसे हैं इस तरह से बात करते हैं तो अब ये हम थोड़ी कहेंगे कि वो यहां पे भी हैं, उनकी याद है न हमारे मन में, हमारे दिल में उनकी याद है, तो ऐसे ही हम आत्माओं का पिता जो परमात्मा हैं, उनकी भी याद हमारे मन में हैं, तो ये एक अच्छी चीज के लिए बोला गया था शुरू में, जैसे बड़ तुम में सब में भगवान है तो हम एक दूसरे के साथ अच्छे से बात करें कि बहुत देखो मैं भगवान से बात कर रहा होगर कोई सामने है तो यह चीज इसलिए बोली गई ताकि सब अच्छे से मतलब अच्छा कर्म करें अच्छी दुनिया हो कोई चोरी या गलत काम न कर रहे कि भगवान देख रहा है हमें जा रहा हूं لेकिन ये चीज तो हम भूलं गए हम बुरे कर्म भी करते रहे रह्य किसी के अंदर हैं लेकिन परमात्मा सभी के अंदर नहीं है तो आप सभी ने इस चीज़ को जरूर समझा होगा और यही है कि भगवान सर्व्यापी नहीं है हम सभी के अंदर नहीं है भगवान हम सभी के अंदर आत्मा है और पर्मात्मा सर्व्यापी नहीं वो सर्वग्य है सर्वो शक्ति वान है अच्छा ओम शांती